omshanti. आप सबको स्वागत है दो सितंबर के ईश्वर विधान में। परमात्मा कहते हैं कि ब्राह्मण जन्म की विशेषता को नेचुरल नेचर बनाने वाले सहज पुरुषार्थी भवा। ब्राह्मण जीवन में भी विशेष, ब्राह्मण धर्म और कर्म भी विशेष। ब्राह्मण धर्म मतलब आत्मिक धर्म, जो परमात्मा पिता ने ब्रह्मा बाबा को सिखाया वही हमारा धर्म है, जिसमें शांति, प्रेम, सुख, आनंद, खुशी औरों को देना ही हमारा धर्म है। और कर्म भी विशेष अर्थात सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि ब्राह्मण कर्म में फॉलो साकार ब्रह्मा बाप को करते हैं कि ब्रह्मा बाबा ने हर सिचुएशन में, हर कंडीशन में, चाहे लोग उनको गाली कर रहे हों, चाहे लोग उनको बुरा भला कह रहे हों, लेकिन उन्होंने उस कंडीशन में भी एक ब्राह्मण होने के नाते कैसा बर्ताव किया, कैसे सोच रखी और कैसे बोलचाल रखे, वो है ब्रह्मचर्य, ब्रह्मा के आचरण के अनुसार। तो ब्राह्मणों की नेचर ही विशेष नेचर है। साधारण व मायावी नेचर ब्राह्मणों की नेचर नहीं। साधारण मतलब कि जैसे कि आज कलयुग में जो भी आत्माएं हर तरीके से बर्ताव करती हैं, छोटी छोटी बातों में इरिटेट होना, फ्रस्ट्रेट होना, गुस्सा आ जाना, अहंकार में आ जाना है, ये सारी बातें विश्व की 95% आत्माएं इसी तरीके से बर्ताव करती हैं। लेकिन ब्राह्मण नेचर जो होती है वो अलग होती है। तो साधारण उसको कहा जाता है, और मायावी, मायावी काम क्रोध लोभ अहंकार में आकर के, आक्रोश में आकर के, रोब में आकर के कर्म करना, वो ब्राह्मण नेचर नहीं है। सिर्फ यही स्मृति स्वरूप में रहे कि मैं विशेष आत्मा हूँ। यह नेचर जब नेचुरल हो जाती तब बाप समान बनना सहज अनुभव करेंगे। स्मृति स्वरूप सो समर्थी स्वरूप बन जाएंगे। स्मृति स्वरूप मतलब परमात्मा की याद में हम रह पाएंगे, क्योंकि हमें याद आएगा कि मुझे परमात्मा को फॉलो करके ये कर, कर्तव्य करना है, तो ऑटोमेटिकली उनकी शिक्षा याद आने से परमात्मा भी याद आएंगे, तो योग भी बहुत आराम से लगेगा। तो स्मृति स्वरूप सो समर्थी स्वरूप बन जाएंगे, मतलब शक्तिशाली बन जाएंगे, पावरफुल बन जाएंगे। यही सच पुरुषार्थ है। omshanti.